नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के पारा शिक्षक अब सहायक अध्यापक के नाम से जाने जाएंगे। झारखंड के पारा शिक्षक अब सहायक अध्यापक के नाम से जाने जाएंगे। इसकी घोषणा सीएम हेमंत सोरेन ने झारखंड राज्य प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात के दौरान कही। उन्होंने कहा कि राज्य के पारा शिक्षकों के लंबित मांगों पर सकारात्मक विचार हुआ। वहीं कहा, इस निर्णय पर पारा शिक्षकों के चेहरे पर मुस्कान देखने को मिली, जो हर्ष की बात है। बता दें, मंगलवार को झारखंड मंत्रालय में पारा शिक्षकों के प्रतिनिधिमंडल ने सीएम श्री सोरेन से मुलाकात किया। इस मौके पर राज्य सरकार द्वारा पारा शिक्षकों को 60 वर्ष का सेवा अस्थायीकरण, टेट पास पारा शिक्षकों को 50 प्रतिशत तथा नॉन टेट पास पारा शिक्षकों को 40 प्रतिशत मानदेय वृद्धि, आकलन परीक्षा पास करने के बाद 10 प्रतिशत मानदेय वृद्धि बोनस के रूप में मिलने, हर साल 4 प्रतिशत वेतन बढ़ोतरी, पारा शिक्षकों का नाम अब सहायक अध्यापक किए जाने के निर्णय के साथ साथ केंद्र सरकार द्वारा मानदेय भुगतान के लिए फंड नहीं दिए जाने पर भी राज्य सरकार ने योजना मद से नियमित मानदेय भुगतान किए जाने संबंधी राज्य सरकार के निर्णय का स्वागत झारखंड राज्य प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल ने किया है। पूरे राज्य में कनकनी बढ़ गई है। पिछले 24 घंटे में राजधानी रांची का न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग का कहना है कि तापमान में और गिरावट होगी। बता दें, तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे जा सकता है। वहीं कांके का तापमान 9.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि पश्चिम से आ रही ठंडी हवाओं के कारण रांची सहित पूरे राज्य में ठंड बढ़ी है। पूरे राज्य में रांची जिला का कांके और गोड्डा जिला का न्यूनतम तापमान सबसे कम रहा है। झारखंड में जल्द खुलेगा digital skill university. Jharkhand CM Hemant Soren ने कहा कि राज्य गठन के बाद से ही राज्य की शिक्षा व्यवस्था में गुणात्मक सुधार लाना राज्य सरकार की प्राथमिकता रही है। राज्य में स्थापित विश्वविद्यालयों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को उच्च एवं तकनीकी शिक्षा तथा कौशल विकास गुणवत्तापूर्ण मिले, इसको लेकर राज्य सरकार प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है। राज्य में जल्द ही कौशल विद्या उद्यमशीलता डिजिटल स्किल यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी। बता दें, मंगलवार को झारखंड मंत्रालय में आयोजित उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की बैठक में सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि राज्य सरकार का लक्ष्य है कि झारखंड के शिक्षित और प्रशिक्षित हर युवा को रोजगार का सुनिश्चित अवसर मिले।
आज से धान की होगी खरीद। झारखंड में 15 दिसंबर से धान की खरीद शुरू हो जाएगी। बता दें, खाद्य आपूर्ति विभाग ने तैयारी पूरी कर ली है। किसानों को धान बेचने पर 50 फीसदी राशि का तुरंत भुगतान किया जाएगा, जबकि बाकी राशि तीन महीने के अंदर दे दी जाएगी। बुधवार को खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव और कृषि मंत्री बादल संयुक्त रूप से रांची के नामकुम में धान अधिप्राप्ति की शुरुआत करेंगे। किसानों को सामान्य श्रेणी के लिए 2050 और ए ग्रेड के धान के लिए दो हज़ार सत्तर रुपये की दर से प्रति क्विंटल बेचे जाएंगे। प्रारंभिक स्कूलों में नए शिक्षकों के वेतनमान और ग्रेड पे में होगी कटौती। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में नए शिक्षकों के वेतनमान और ग्रेड पे में कटौती होगी। राज्य में नई नियुक्ति प्रक्रिया में शिक्षकों को बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ का वेतनमान और चौबीस सौ से अट्ठाईस सौ का ग्रेड पे मिलेगा। बता दें, वर्तमान में प्राथमिक स्कूलों के शिक्षकों को तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ का वेतनमान और बयालीस सौ से छियालीस सौ का ग्रेड पे मिलता है। नई नियुक्ति नियमावली लागू होने के साथ पुराने वेतनमान वाले शिक्षकों के पद सेवानिवृत्त के साथ समाप्त हो जाएंगे। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग प्रारंभिक स्कूल शिक्षक नियुक्ति संशोधन नियमावली में इसका प्रावधान कर रही है। इसे कैबिनेट की बैठक में रखा जाएगा। छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। प्रदेश के प्रारंभिक स्कूलों में छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होनी है। इसमें तेरह हजार पद पारा शिक्षकों के लिए आरक्षित किए जा रहे हैं, जबकि तेरह हजार पद सीधी नियुक्ति होगी। बता दें, इन पदों के लिए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा लेगा। इन पदों पर नए वेतनमान बावन सौ से बीस हजार दो सौ पर शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इसमें पहली से पाँचवीं के शिक्षक को चौबीस सौ का ग्रेड पे और छठी से आठवीं के शिक्षकों को अट्ठाईस सौ रुपये का ग्रेड पे मिलेगा। ये शिक्षक प्रमोशन के बाद बयालीस सौ से छियालीस सौ रुपये तक ग्रेड पे पा सकते हैं। लातेहार से महिला समेत सात नक्सली गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने पतकी जंगल के पास से दो वर्दीधारी उग्रवादियों को हथियार के साथ दबोचने के बाद उनकी निशानदेही पर संगठन के सुप्रीमो समेत पांच अन्य गुर्गों को भी गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, गिरफ्तार नक्सली झारखंड क्रांति मोर्चा नामक संगठन से जुड़े बताए जाते हैं। लातेहार एसपी अंजनी अंजन ने मंगलवार को संवाददाता सम्मेलन कर बताया कि ठेकेदारों और ईंट भट्टा संचालकों को धमकी देकर रंगदारी वसूली जा रही थी। एनसीडी स्क्रीनिंग में झारखंड को तीसरा स्थान। आज़ादी अमृत महोत्सव कैंपेन के नॉन कम्युनिकेबल डिसीज के स्क्रीनिंग कैटेगरी में झारखंड को देश में तीसरा स्थान मिला है। बता दें, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज दिवस 2021 पर दिल्ली के होटल अशोका में आयोजित समारोह में पुरस्कार दिया गया। केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री डॉक्टर भारती पवार से राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के अभियान निदेशक रमेश घोलप ने पुरस्कार ग्रहण किया।
पुलिस घेराबंदी से भाग निकला पंद्रह लाख का इनामी रविंद्र गांझू। झारखंड के गुमला व लोहरदगा जिले की पुलिस ने भाकपा माओवादी के पंद्रह लाख रुपए के इनामी जोनल कमांडर रविंद्र गांझू को पकड़ने और मुठभेड़ में मार गिराने के लिए तीन दिन तक ऑपरेशन चलाया, लेकिन जंगल, पहाड़ व भौगोलिक बनावट का फायदा उठाकर रविंद्र गांझू भागने में सफल रहा। हालांकि रविंद्र के भागने के बाद फिर पुलिस उसके ठिकाने की सूचना प्राप्त करने में जुट गई है। बता दें, तीन दिनों तक जुड़वानी, केराकोना व दुंदरू जंगल में नक्सलियों के खिलाफ ऑपरेशन व शामिल सुरक्षा बल गुमला व लोहरदगा जिला की पुलिस सफलता नहीं मिलने पर वापस लौट गई है। झारखंड में कोरोना के चार नए केस मिले हैं, जबकि चौदह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ चौबीस है। भारत में अड़सठ सौ ग्यारह नए केस मिले हैं, जबकि आठ हज़ार इकसठ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सतासी हज़ार एक सौ छियानवे है। लोहरदगा में कोरोना से मरने वालों के परिजनों को मिलेगा मुआवजा। लोहरदगा जिले में कोरोना संक्रमण की वजह से अठासी लोगों की मौत का आंकड़ा स्वास्थ्य विभाग के पास उपलब्ध है। इन लोगों के आश्रितों को सरकार के निर्देशानुसार मुआवजा देने को लेकर लोहरदगा जिला प्रशासन की ओर से आवंटन की मांग की गई थी, जिनका आवंटन लोहरदगा जिला प्रशासन को प्राप्त हो चुका है। बता दें, अनुमंडल पदाधिकारी अरविंद कुमार लाल का कहना है कि इसके अलावा भी नौ ऐसे लोगों के बारे में जानकारी मिली है जो लोहरदगा के रहने वाले हैं, परंतु जिनकी मौत लोहरदगा से बाहर हुई है। हालांकि इनसे संबंधित आवेदन अभी तक प्राप्त नहीं हुए हैं। जेपीएससी सातवीं की परीक्षा रोक से हाई कोर्ट का इनकार। झारखंड हाई कोर्ट ने सातवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। बता दें, मंगलवार को सातवीं जेपीएससी की ओर से जारी मॉडल आंसर में गलत जवाब होने का दावा करने वाली याचिका पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने निर्देश दिया। जस्टिस राजेश शंकर की अदालत ने कहा कि अदालत विशेषज्ञ नहीं है। इस तरह के मामले में कई याचिकाएं दायर हो सकती है। हर याचिका में अलग अलग बिंदुओं को उठाया जाएगा, इसलिए प्रतिवादियों के जवाब का इंतजार करना जरूरी होगा। इस संबंध में शेखर सुमन ने हस्तक्षेप याचिका दायर की थी। अदालत ने हस्तक्षेप याचिका खारिज कर दी थी। नक्सली घटनाएं समाप्त नहीं हुई, सांसद बीडी राम। सांसद बीडी राम ने अति पिछड़े और उग्रवाद प्रभावित पलामू जिले को सहायता राशि बंद करने पर चिंता जताई है। सांसद ने मंगलवार को कहा कि उनका संसदीय क्षेत्र पलामू आज भी पिछड़ा एवं नक्सल प्रभावित है। सांसद ने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्रालय के आकलन के मुताबिक पलामू जिला के अंतर्गत चल रही विकास योजनाओं को विशेष केंद्रीय सहायता के रूप में लगभग तैंतीस करोड़ प्रतिवर्ष मिलते थे। चालू वित्तीय वर्ष 2021-22 से उक्त जिला को विशेष केंद्रीय सहायता राशि प्राप्त होना बंद हो गया है।
धनबाद से चलेगी ज्योतिर्लिंग स्पेशल ट्रेन। धार्मिक पर्यटन के शौकीन लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें, Indian railway catering and tourism corporation ने झारखंड के ज्योतिर्लिंग स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की है। बता दें, यह ट्रेन धनबाद से 17 दिसंबर को प्रस्थान करेगी। प्रमुख ज्योतिर्लिंग के साथ ही पर्यटक स्टैचू ऑफ यूनिटी, शिरडी के साईं बाबा आदि का भी दर्शन कर सकेंगे। पूरी यात्रा 12 रात और 13 दिन की होगी। भारतीय रेल की इस पहल से बड़ी संख्या में श्रद्धालु ज्योतिर्लिंग का दर्शन पूजन कर सकेंगे। शीतकालीन सत्र से पहले विपक्ष ने स्पीकर की बैठक का किया बहिष्कार। झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र 16 दिसंबर से शुरू हो रहा है। बता दें, 16 से 22 दिसंबर 2021 तक झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र चलेगा। इस सत्र में पाँच कार्य दिवस होंगे। इसके तहत 16 दिसंबर के अलावा 17, 20, 21 व 22 दिसंबर को शीतकालीन सत्र चलेगा। इस दौरान 18 और 19 क्रमशः शनिवार रविवार होने के कारण अवकाश रहेगा। सत्र को लेकर राज्य में अभी से सरगर्मी तेज हो गई है। बता दें, मंगलवार को विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने अपने कार्यालय में सभी दलों के नेताओं की बैठक बुलाई। इस बैठक का विपक्षी दलों के विधायकों ने बहिष्कार कर दिया। बता दें कि विधानसभा में विपक्षी दलों को मान्यता नहीं दिए जाने को लेकर विरोध जारी है। टेट पास एक लाख अभ्यर्थी की नियुक्ति का रास्ता साफ। शिक्षक पात्रता परीक्षा पास अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर है। बता दें, झारखंड सरकार ने हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों के साथ अब प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर तैयार नई नियमावली को मंजूरी कर दिया है। प्रदेश के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली को स्वीकृति दी है। राज्य सरकार के इस कदम से प्रदेश में टेट पास तकरीबन एक लाख अभ्यर्थियों की नियुक्ति का रास्ता खुल गया है। सरायकेला में डायरिया से तीस लोग बीमार। डायरिया से पीड़ित मरीज का सरायकेला के राजनगर सीएचसी सेंटर में इलाज चल रहा है। बता दें, गाँव में डायरिया एक माह से फैला हुआ है। एक माह में तीस लोग बीमार हो चुके हैं, जिसमें से सात लोगों का राजनगर सीएचसी में इलाज चल रहा है। डायरिया से पीड़ित बासो मुर्मू की स्थिति गंभीर बनी हुई है। वहीं सीएचसी के चिकित्सकों ने कहा, इस मरीज को जमशेदपुर के एमजीएम रेफर कर दिया है। झारखंड विधानसभा में नमाज कक्ष का विवाद, फिर होगा हंगामा। झारखंड विधानसभा में नमाज कक्ष को लेकर विवाद शीतकालीन सत्र में भी हंगामे का सबब बन सकता है। बता दें, मंगलवार को विधानसभा के इस मामले के समाधान के लिए गठित विशेष समिति की बैठक के बाद समिति के सदस्य प्रदीप यादव ने बताया कि अभी अन्य राज्यों से इस संबंध में रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। सदस्यों को जानकारी दी गई कि बंगाल विधानसभा से रिपोर्ट प्राप्त हो गई है। जानकारी के मुताबिक बंगाल विधानसभा परिसर में इसके लिए जगह निर्धारित है। अन्य राज्यों से रिपोर्ट मिलने के बाद विशेष समिति किसी ठोस नतीजे पर पहुंचेगी।
तेरह वर्ष की नाबालिग से सात युवकों ने किया दुष्कर्म। रांची के मॉडल थाना क्षेत्र में नाबालिग लड़की से सामूहिक दुष्कर्म का मामला सामने आया है। बता दें, तेरह वर्षीय लड़की एक शादी में शामिल होने पड़ोस की गांव गई हुई थी। देर रात अपनी दो सहेलियों के साथ घर लौट रही थी। इसी बीच पहले से नजर बनाए हुए आरोपियों ने दोनों सहेलियों को भगा दिया। फिर पीड़िता को सुनसान स्थान पर ले जाकर सात युवकों ने बारी बारी से दुष्कर्म किया। जैक बोर्ड परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि बढ़ाई। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि बढ़ा दी है। वर्ष 2022 की कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा और वर्ष 2023 की मैट्रिक इंटर परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना है। बता दें, कक्षा नौ और मैट्रिक का फॉर्म बिना विलंब शुल्क के 18 दिसंबर तक और विलंब शुल्क के साथ 21 से 28 दिसंबर तक भर सकते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.